आज हम देखेंगे पूर्णांकों की योग के उधारण। किसी स्थान पर सुब पांच बज़े का तापमान था 0 डिगरी सेल्शेस से नीचे 4 डिगरी सेल्शेस। यह दोपर 1 बज़े तक 22 डिगरी सेल्शेस से बढ़ गया। तो दोपर एक बज़े का तापमान क्या था? दिये उधारण में सुभा पांच बज़े का तापमान दिया है 0 डिग्री सेल्शियस से नीचे 4 डिग्री सेल्शियस चुकि यह तापमान 0 डिग्री सेल्शियस से नीचे 4 डिग्री सेल्शियस है इसलिए इसे हम रिनातमक पुर्णांक यानि negative integer रिन 4 डिग्री सेस्से व्यक्द करेंगे दोपर एक बज़े तक तापमान में 22 डिग्री सेल्शेस से बड़त यान इन्क्रीस हुई चुकि बड़त धनातमक पुर्णांक यानि positive integer से व्यक्द कی जाती है इसलिए इसे हम धन 22 डिग्री Celsius से व्यक्त करेंगे चुकि तापमान रिण 4 डिग्री Celsius इतना था और बढ़त धन 22 डिग्री Celsius इतनी हुई इसलिए दोपर एक बजे का तापमान, सुबह पांच बजे के तापमान के साथ तापमान में बढ़त जोड कर प्राप्त किया जा सकता है यानि के रिण 4 डिगरी सेल्शियस और धन 22 डिगरी सेल्शियस के योग यानि एडिशन से यहां जैसे कि आप देख सकते हैं योग में चिन अलग-अलग हैं क्या आप बता सकते हैं ऐसे पूर्णांगों को हम कैसे जोड़ेंगे सोचे सोचे आपने बिल्कुल सही सोचा इनका योग करने के लिए पहले हम संख्याओं का चिन नजरंदास करेंगे इससे हमें इनका संख्यात्मक्मान यानि नुमरिकल वैल्यू ग्यात होगा जो है 4 और 22 फिर हम बड़े संख्यात्मक्मान 22 से छोटा संख्यात्मक्मान 4 घटाएंगे इससे परिणाम प्राप्त होगा 18 और अंतिम चरण में हम इस परिणाम के साथ जिस संख्या का संख्यात्मक्त मान बड़ा है उसका चिन्न लगा देंगे यानि के धन 22 का धन चिन्न इस तरह से रिण 4 डिगरी सेल्शियस और धन 22 डिगरी सेल्शियस के योग का परिणाम है धन 18 डिगरी सेल्शियस इसलिए दोपर एक बचे का ताप मान था धन 18 डिगरी सेल्शियस अगला उधारण संख्या रेखा का प्रयोग करते हुए निम्नलिखित योग ग्याद कीजिए रिण 3 और धन 3 का योग ग्याद करने के लिए सबसे पहले पूर्णांकों की संख्या रेखा बनाए पहला पूर्णांक रिण 3 है रिण चिन्द हमें बताता है कि संख्या रेखा पर 0 से 2 और चलना है और इसके साथ लिखी संख्या बताती है कि कितने कदम चलने है इस तरह से हम संख्या रेखा पर 0 से 2 और 3 कदम चलेंगे दूसरी संख्या है धन 3 जो की एक धनात्मक पूर्णांक है धन चिन्न हमें बताता है कि संख्या रेखा पर दाई ओर चलना है और इसके साथ लिखी संख्या बताती है कितने कदम चलने हैं इसलिए हम संख्या रेखा पर रिन तीन से दाई ओर तीन कदम चलेंगे अंतिम कदम के साथ हम शुन्य पर पहुँच जाएंगे जो रिण 3, धन, धन 3 का परिणाम है इस तरह से किसी भी संख्या धनात्मक एको दूसरी संख्या रिणात्मक एक के साथ जोड़ने पर परिणाम शुन्य ही प्राप्त होता है ऐसी संख्याए जिनका योग शून्य होता है एक दूसरी की योज्य प्रतिलोम यानि additive inverse कहलाती है रिन तीन और रिन एक का योग करने के लिए हम संख्या रेखा पर शून्य से बाई ओर तीन कदम चलेंगे और फिर बाई ओर एक कदम और चलेंगे इसके साथ हम रिन चार पर पहुँच जाएंगे जो रिन तीन धन रिन एक का परिणाम है किसी संख्या के साथ रिन एक मिलाने से या उस संख्या के बाई ओर एक कदम चलने से हमें उस संख्या का पूर्ववर्ति यानि predecessor प्राप्त होता है रिन तीन और धन एक का योग करने के लिए हम संख्या रेखा पर शून्य से बाई ओर तीन कदम चलेंगे और फिर धन एक धनात्मक पूर्णांख है इसलिए दाई ओर एक कदम चलेंगे इसके साथ हम रिन दो पर पहुत जाएंगे जो रिन तीन धन धन एक का परिणाम है किसी संख्या के साथ धन एक मिलाने पर या उस संख्या के बाई ओर एक कदम चलने पर हमें उस संख्या का परवर्ति यानि सकसेसर प्राप्त होता है अगर हम बात करें शून्य और रिन्पाँच के योग की, तो किसी भी संख्या का शून्य के साथ योग करने पर वही संख्या प्राप्त होती है यानि के यहां हमें परिणाम प्राप्त होगा रण 5 इसलिए शून्य को योज्जित अच्चमक यानि एडिटिव आइडेंटिटी कहते हैं इस प्रकार आज हमने देखे पूर्णांकों के योग के उधारण अगले वीडियो में देखेंगे इनसे संबंदित मिध्यधारणा है आज हम देखेंगे पूर्णांकों के योग से संबंदित मिध्यधारणा है मिध्यधारणा एक, दो धन रिणच्च का परिणाम क्या होगा? जब संख्याओं का चिन्ध अलग-अलग हो तो इन्हे जोडने के लिए पहले दोनों संख्याओं का चिन्ध के बिना मान ग्यात किया जाता है जिसे हम संख्यात्मक मान यानि न्यूमरल वैल्यू कहते हैं फिर बड़े संख्यात्मक्मान से छोटा संख्यात्मक्मान घटाया जाता है। आने वाले परिणाम के साथ जिस संख्या का संख्यात्मक्मान बड़ा होगा उसका चिन लगाया जाएगा। ऐसा करने पर सही जवाब प्राप्त होता है ओप्षिन एक, रिण चार। कई बार य संख्याओं का संख्यात्मक्मान यानि चिन्ध के बिना मान जोड दिया जाता है और बड़े संख्यात्मक्मान वाले पूर्णांग का चिन्ध लगाया जाता है इससे option 3 रिण 8 यह गलत जवाब दिया जाता है पहले कतन से पता चलता है कि फल वाले को एक किलो सेब बेचने पर 4 रुपय का और एक किलो अंगूर बेचने पर 5 रुपय का नुकसान होता है जैसे कि आपको पता होगा नुकसान रिण चिन्ध से व्यक्त किया जाता है चोकि यहाँ 4 रुपय का और 5 रुपय का नुकसान हो रहा है इसलिए कुल नुकसान रिण 4 और रिण 5 के योग से प्राप्त किया जा सकता है इसलिए पहला कथन दी अभी व्यक्ती के लिए उपयुक्त है यानि कि यह दिये सवाल का जवाब नहीं हो सकता कई बार यह धारना बन जाती है कि नुकसान प्राप्त करने के लिए व्यवकलन किया जाता है और इसलिए कथन को रिंड चार, रिंड, रिंड पांच इस प्रकार व्यक्त किया जाता है पर इस्तिती को इस प्रकार व्यक्त करने का तरीका गलत है इसे व्यक्त करने का सही तरीका है रिंड चार धन रिंड पांच दूसरे कथन से पता चलता है कि एक व्यक्ति पहले चार सीडिया उपर जाता है और फिर पांच सीडिया नीचे आता है हम इधर उपर की दिशा धन चिन्न से और नीचे की दिशा रिन चिन्न से व्यक्त करेंगे इसलिए अब वह कौन सी सीडी पर है यह प्राप्त करने के लिए अभिव्यक्ति होगी धन 4, धन रिन 5 ना कि रिन 4, धन रिन 5 इसलिए दूसरा कथन दी गई अभिव्यक्ति के लिए उप्यूक्त कथन नहीं है यानि कि दिये सवाल का सही जवाब है Option 2 कई बार बच्चे उपर और नीचे की दिशा को नजर अंदास करके बस सीडियों की संख्या को जोड देते हैं यहाँ वे नीचे की सीडियों को रिणचिन्न से व्यक्त नहीं करते यह एक गलत समझ है तीसरे कथन से पता चलता है कि डिबे से पहले चार लड़ू और फिर पांच लड़्ू निकाले जाते हैं चोकि निकाले गए लड़ों की संख्या रिण चिन्न से व्यक्त की जाती है इसलिए निकाले गए लड़ों की संख्या रिण 4 और रिण 5 के योग से प्राप्त की जा सकती है इसलिए तीसरा कथन भी दी अभिव्यक्ति के लिए उप्युक्त है यानि कि यह भी दिये सवाल का जवाब नहीं हो सकता कई बार निकाले गए लड़ों की संख्या पता करने के लिए व्यवकलन किया जाता है और तीसरे कथन के लिए अभिव्यक्ति रिण 4, रिण, रिण 5 इस प्रकार व्यक्त कर दी जाती है पर ये गलत है इस प्रकार आज हमने देखी पूर्णांकों के योग से सम्बंदित मिथ्यधार नाए आज हम सीखेंगे पूर्णांकों का व्यवकलन हमारे जीवन में कई स्थितिया आती है जब हमें पूर्णांकों का व्यवकलन यानि सब्ट्राक्शन ओफ इंटीजर्स करना आवश्यक हो जाता है जैसे तापमानों का व्यवकलन, दूरियों का व्यवकलन, लाभों का व्यवकलन या हानियों का व्यवकलन इत्यादी आईए सीखे ऐसी स्थितियों में पूर्णांकों का व्यवकलन कैसे करें पहले समझे धनात्मक पूर्णांकों का व्यवकलन यानि सब्ट्राक्शन ऑफ पॉजिटिव इंटीजर्स कैसे करें मान लीजिए किसी स्थान का तापमान 3 डिगरी सेल्शियस है अगर वह बढ़कर साथ डिगरी सेल्शियस होता है तो तापमान कितना बढ़ा यह पता करने के लिए हमें साथ डिगरी सेल्शियस के तापमान से तीन डिगरी सेल्शियस का तापमान घटाना होगा यानि कि धन साथ से धन तीन का व्यवकलन करना होगा जब भी हमें एक पूर्णांक में इसे दूसरा पूर्णांक घटाना होता है, तब हम घटाए जाने वाले पूर्णांक का योज्य प्रतिलोम यानि additive inverse दूसरे पूर्णांक में जोडते हैं किसी भी संख्या का योज्य प्रतिलोम उसका चिन्न बदल कर प्राप्त किया जा सकता है इसलिए धन 3 का योज्य प्रतिलोम है रिन 3 इस प्रकार योग बन गया धन 7 धन रिन 3 जैसे कि आप देख सकते हैं यहां एक धनात्मक पूर्णांक यानि पॉजिटिव इंटीजर है और दूसरा रिनात्मक पूर्णांक यानि नेगिटिव इंटीजर है तो क्या आप बता सकते हैं इनका योग कैसे किया जाएगा सोचिए सोचिए चलिए हम बताते हैं इनका योग करने के लिए पहले हम इनका संख्यात्मक्मान यानि न्यूम्रिल वैल्यू यानि चिन्ह के बिना मान ग्याद करेंगे धन साथ का संख्यात्मक्मान है साथ और रिण तीन का संख्यात्मक्मान है तीन फिर हम बड़े संख्यात्मक्मान यानि साथ से छोटे संख्यात्मक्मान यानि तीन का व्यवगलन करेंगे इससे परिणाम प्राप्त होगा चार और फिर परिणाम के साथ बड़े संख्यात्मक्मान वाली संख्या धन साथ का धन चिन्न लगाएंगे यानि कि परिणाम होगा धन 4 परिणाम से यहाँ पता चलता है कि तापमान में 4 डिगरी से बड़त हुई पूर्णांकों का व्यवकलन हम संख्या रेखा यानि नंबर लाइन पर भी कर सकते हैं यहाँ भी पहले हम व्यवकलन की संक्रिया यानि सब्ट्राक्शन ओप्रेशन का योग की संक्रिया यानि एडिशन ओप्रेशन में परिवर्तन कर लेंगे यानि कि धन 7, रिन, धन 3 के स्थान पर धन 7, धन, रिन 3 लिखेंगे अब पहली संक्या है धन 7 चुकि यहाँ धनात्मक संक्या है इसलिए हम शून्य से दाई और 7 कदम चलेंगे इससे हम पहुच जाएंगे संक्या धन 7 पर दूसरी संक्या है रिन 3 चुकि यहाँ एक रिनात्मक पूर्णांक है इसलिए हम 2 और 3 कदम चलेंगे इससे हम पहुच जाएंगे धन 4 पर जो धन 7 से धन 3 के व्यवकलन का परिणाम है आईए अब हम समझेंगे रिनात्मक पूर्णांकों का व्यवकलन यानि सब्ट्राक्शन अफ नेगिटिव इंटीजर्स कैसे करें मान लीजे किसी स्थान का तापमान रिन 3 डिगरी सेल्शियस से घटकर रिन 6 डिगरी सेल्शियस पहुचता है तो तापमान में गिरावट रिन 7 रिन 3 इस व्यवकलन से प्राप्त की जा सकती है इस तिती में भी पहले हम घटाए जाने वाले पूर्णांक का योज़प्रतिलों प्राप्त करेंगे जो होगा धन 3 और फिर इसे रिन 7 में जोडेंगे रिन 7 में धन 3 जोडने के लिए पहले हम बड़े संख्यात्मक मान यानि चिन्न के बिना मान से छोटे संख्यात्मक मान का व्यवकलन कर लेंगे और फिर जिस संख्या का संख्यात्मक मान बड़ा होगा उसका चिन्न लगा देंगे इससे परिणाम प्राथ होगा रिन चार परिणाम से यहाँ पता चलता है कि तापमान में 4 डिगरी सेल्शियस से गिरावट हुई है इनका व्यवकलन हम संख्या रेखा पर भी कर सकते हैं यहाँ भी पहले हम व्यवकलन की संक्रिया का योग की संक्रिया में परिवर्तन कर लेंगे याने कि रिण साथ रिण रिण तीन के स्थान पर रिण साथ धन धन तीन लिखेंगे अब पहली संक्रिया है रिण साथ चूकि यहाँ एक रिणात्मक पूर्णांख है इसलिए हम शुन्य से 2 और 7 कदम चलेंगे इससे हम पहुँच जाएंगे संख्या रिन साथ पर दूसरी संख्या है धन तीन चुकि यहां एक धनात्मक पूर्णांख है इसलिए हम रिन साथ के दाई और तीन कदम चलेंगे इससे हम पहुच जाएंगे रिन चार पर जो की रिन 7 से रिन 3 के व्यवकलन का परिणाम है इसी तरह हम एक दनात्मक और एक रिनात्मक संख्या का भी व्यवकलन कर सकते हैं जैसे किसी स्थान का तापमान 3 डिगरी सेलशियस है अगर यहां घटकर रिन 60 डिगरी सेलशियस तक पहुंचता है तो तापमान में गिरावट रिन साथ से धन तीन घटा कर पता की जा सकती है यहाँ भी हम पहले घटाए जाने वाले पूर्णांग का योजिप्रतिलों प्राप्त करेंगे जो होगा रिन तीन और फिर इसे रिन साथ के साथ जोडेंगे जैसे कि आप देख सकते हैं रिन साथ और रिन तीन में चिन समान है इसलिए हम इनके संख्यात्मकमानों को जोड देंगे और आने वाले परिनाम के साथ इन दोनों का चिन यानि की रिन चिन लगा देंगे इससे परिनाम प्राप्त होगा रिन दस संख्या रिखा पर रिण साथ रिण धन तीन का परिणाम प्राप्त करने के लिए पहले हम इसका योग की संख्रिया में परिवर्तन करेंगे याने कि रिण साथ धन रिण तीन में अब पहली संख्या है रिण साथ तो शून्य से बाई ओर साथ कदम चलेंगे दूसरी संख्या है रिण 3 इसलिए फिर से रिण 7 से 2 और 3 कदम चलेंगे इससे हम पहुच जाएंगे रिण 10 पर याने कि रिण 7 रिण धन 3 का परिणाम है रिण 10 तो आज हमने सीखा जब भी हमें एक पूर्णांक में इसे दूसरा पूर्णांक घटाना होता है तब हम घटाए जाने वाले पूर्णांक का योज्य प्रतिलों यानि एडिटिव इन्वर्स दूसरे पूर्णांक में जोडते हैं आज हम देखेंगे पूर्णांकों के व्यवकलन के उधारण किसी प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता में सही जवाब देने पर धन एक गुण और गलत जवाब देने पर रिण एक गुण दिया जाता है अगर इस प्रतियोगिता में दिनेश को 17 अंक और समीर को रिण 9 अंक प्राप्त होते हैं तो दिनेश इस प्रतियोगिता में कितने अंकों से जीता? दिनेश कितने अंकों से जीता? यह पता करने के लिए हमें उसके अंकों से समीर के अंक गटाने होंगे यानि कि हमें 17 रिण, रिण 9 का परिणाम ग्याद करना होगा क्या आप बता सकते हैं इनका व्यवकलन कैसे किया जाएगा? सोचिए सोचिए आपने सही सोचा पहले हम व्यवकलन का योग में परिवर्तन करेंगे यह करने के लिए पहली संख्या वैसे के वैसे लिखेंगे फिर व्यवकलन का चिन्न बदल कर इसके स्थान पर योग का चिन्न व्यक्त करेंगे और फिर दूसरी संख्या का योज्य प्रतिलोम लिखेंगे इसके लिए हम दूसरी संख्या का चिन्न बदलेंगे अब हम 17 धन 9 का परिणाम आसानी से प्राप्त कर सकते हैं इसका परिणाम होगा 26 यानि के प्रतियोगिता में दिनेश 26 अंको से जीता अगला उधारण किसी इमारत में एक व्यक्ती भूमी तल से उपर दूसरी मंजिल पर है अगर उसे भूमी तल से नीचे तीसरी मंजिल पर जाना होगा तो उसे कितनी मंजिले नीचे जाना होगा? अगर हम भूमी तल की मंजिल को शुन्य माने तो भूमी तल के उपर की दूसरी मंजिल व्यक्त की जाएगी धन 2 से और भूमितल से नीचे की तीसरी मंजिल व्यक्त की जाएगी, रिर्ण 3 से उसे कितनी मंजिले नीचे जाना होगा? यह पता करने के लिए हमें उसके नए स्थान, यानि रिर्ण 3 से वर्तमान स्थान, यानि धन 2 को घटाना होगा क्या आप बता सकते हैं इसे संख्या रेखा पर कैसे हल करेंगे सोचे सोचे चलिए हम बताते हैं चुकि यहाँ व्यवकलन की संक्रिया यानि सब्ट्राक्शन ओपरेशन है इसलिए पहले हम इसको योग की संक्रिया यानि addition operation में परिवर्तन करेंगे इसके लिए हम रिन 3 में धन 2 का योज्य प्रतिलों रिन 2 जोडेंगे इसे हल करने के लिए अब हम पूर्णांकों की एक संख्या रेखा बनाएंगे पहली संख्या रिन 3 है इसलिए हम 0 से 2 और 3 कदम चलेंगे दूसरी संख्या है रिन 2 इसलिए रिन 3 के 2 और 2 कदम चलेंगे इससे हम पहुँच जाएंगे रिन 5 पर रिन चिन्न से हमें पता चलता है कि व्यक्ति को नीचे जाना होगा और संख्या 5 व्यक्त करती है मन्जिलों की संख्या इसलिए भूमितल से उपर की दूसरी मन्जिल से भूमितल के नीचे की तीसरी मन्जिल पर जाने के लिए व्यक्ती को 5 मन्जिले नीचे जाना होगा इस प्रकार आज हमने देखे पूर्णांकों के व्यवकलन के उधारण अगले वीडियो में इनसे संबंदित मित्यधारणाओं को दूर करेंगे आज हम देखेंगे पूर्णांकों के व्यवकलन से संबंदित मित्यधारणाए मिध्यधार्णा एक रिण 5 रिण धन 3 का परिणाम क्या होगा रिण 5 रिण धन 3 को हल करते समय कई बार यहां गलती की जाती है कि 5 से 3 को घटाया जाता है और चुकि 5 बड़ी संख्या है इसलिए रिण चिन यानि negative sign परिणाम के साथ लगाया जाता है इसी तरह कई बार 5 से 3 को घटा कर पहली संख्या रिण 5 का चिन परिणाम को लगाया जाता है इन दोनों मिध्यधार्णाओं से option 1 यह गलत जवाब प्राप्त होता है कई बार 5 और 3 को जोड़ दिया जाता है लेकिन रिण चिन नहीं लगाया जाता इससे option 2 यह गलत जवाब प्राप्त होता है सही जवाब है option 3 रिण 8 क्योंकि रिण 5 से धन 3 घटाना मतलब रिण 5 से धन 3 का योज़ प्रतिलों यानि additive inverse जोड़ना होता है क्योंकि धन 3 का योज़ प्रतिलों रिण 3 है इसलिए रिण 5 के साथ रिण 3 मिलाने पर परिणाम रिण 8 प्राप्त होता है संख्या रिखा यानि नंबर लाइन पर इसे हल करने के लिए पहले 0 से 2 और 5 कदम चले और फिर रिण 5 से 3 कदम 2 और चले जिससे कि हम पहुँच जाएंगे रिण 8 पर इसलिए सही जवाब है option 3 मिथ्यधार्ना 2 निम्नलिकित में से कौनसा कथन सही नहीं है दिये अभिव्यक्ति में इन पूर्णांगों का व्यवकलन यानि सब्ट्राक्शन किया गया है और हमें दिये कथनों में ऐसा कथन डूरना है जो इस अभिव्यक्ति के लिए उप्यूक्त नहीं है पहले कथन से पता चलता है कि एक व्यक्ति भूमी के नीचे की पांचवी मंजिल से साथ मंजिले उपर जाता है अब व्यक्ति कौनसी मंजिल पर होगा यह पता करने के लिए साथ से रिण पांच का व्यवकलन किया जाता है और अभीव्यक्ती 7, रिन, रिन 5 इस प्रकार व्यक्त की जाती है यह गलत समझ है चूँकि व्यक्ती रिन 5-वी मंजिल से उपर की दिशा में 7 मंजी ले जाता है इसलिए वर्तमान मंजिल का पता रिन 5 धन 7 के अभीव्यक्ती से लगाया जा सकता है इसलिए पहला कथन सही नहीं है यानि कि यह दिये सवाल का जवाब है दूसरे कथन से पता चलता है कि एक संग को 7 और दूसरे को रिन 5 गुण मिलते हैं कई बार गुणों में अंतर पता करने के लिए योग किया जाता है और अभिव्यक्ति साथ धन रिन पांच इस प्रकार व्यक्त की जाती है इसलिए दूसरा कथन गलत मान कर दिये सवाल का जवाब ऑप्शिन दो दिया जाता है लेकिन यहाँ एक गलत समझ है यहाँ गुणों में अंतर पता करने के लिए ज्यादा गुणों से कम गुण घटाए जाते है इसलिए अभिव्यक्ति होगी साथ रिन रिन पांच यानिके दूसरा कथन सही है दिये सवाल का यहाँ जवाब नहीं हो सकता तीसरे ओप्शन में बताया गया है कि तापमान रिन पांच डिगरी सेल्शियस से बढ़कर साथ डिगरी सेल्शियस तक जाता है कई बार बड़त पता करने के लिए पहली संख्या से दूसरी संख्या का व्यवगलन किया जाता है जिसे इस प्रकार व्यक्त किया जा सकता है यहाँ एक गलत समझ है इसी तरह कई बार बच्चे यह तो सही प्रकार से समझते हैं कि बड़त प्राप्त करने के लिए अंतिम तापमान से प्रारंबिक तापमान घटाया जाता है लेकिन चिंदों को नजर अंदास कर दिया जाता है और रिण 5 को 5 समझा जाता है और इस सात रंड पांच इस प्रकार व्यक्द की जाती है। यह भी गलत समझ है। सही समझ यह है कि वड़त प्राप्त करने के लिए साथ डिग्री से रंड 5 डिग्री सेल्शियस तापमान घटाना होगा, यानि कि अभिव्यक्ती होगी सात रं रंड पांच। चुकि दिया कतन सही अभिव्यक्ती व्यक्त करता है, इसलिए यह भी दिया सवाल का जवाब नहीं हो सकता इस तरह से आज हमने देखी पूर्णांकों के व्यवकलन से संबंदित मित्याधार नाए आज हम सिखेंगे पूर्णांकों से संबंदित निमनलिखित अवधार नाएं हम कई सित्यों में संख्याओं के आगे धन चिन्न यानि प्लस साइन या रिन चिन्न यानि माइनस साइन लगाते हैं साधरन तह इनका उप्योग विपरत स्थितियों को व्यक्त करने के लिए किया जाता है जिसे बैंक खाते में जमा की जाने वाली रकम धन चिन्न से और बैंक खाते से निकाली गई रकम रिन चिन्न से व्यक्त की जाती है इसी तरह 0 डिग्री से उपर का तापमान व्यक्त करने के लिए धन चिन्न और 0 डिग्री से नीचे का तापमान व्यक्त करने के लिए रिन चिन्न का उप्योग किया जाता है अगर किसी संख्या को धन्चिन्न के साथ व्यक्त किया जाता है तो वो एक धनात्मक संख्या यानि पॉजिटिव नंबर कहलाती है इसी प्रकार अगर किसी संख्याक को रिंचिन के साथ व्यक्त किया जाता है तो वो एक रिंआत्मक संख्या यानि निगेटिव नंबर कहलाती है सभी धनात्मक संख्याएं, सभी रिंआत्मक संख्याएं और शूने से बनने वाले सम्हु को हम कहते हैं पूर्णांक यानि integers साधरन तो हम इन्हें चिन्न के बिना ही व्यक्त करते हैं इसलिए ध्यान रहे शुन्य को छोड़कर अगर किसी पूर्णांग के साथ चिन्न न लगा हो तो वह एक धनात्मक पूर्णांग ही होता है इसी प्रकार रिंट चिन्न से व्यक्त किये गए पूर्णांग जैसे रिंट एक, रिंट दो, रिंट तीन, इत्यादी कहलाते हैं रिनात्मक पूर्णांग यानि Negative Integers शूनि न तो धनात्मक पूर्णांग है नहीं रिनात्मक पूर्णांग इसलिए इसके साथ कोई भी चिन नहीं लगाया जाता पूर्णांगों की समझ सही प्रकार से बनाने के लिए हम संख्यारेखा का प्रयोग करते हैं पूर्णांकों की संख्या रेखा बनाने के लिए पहले हम एक रेखा खीचते हैं फिर उस पर बराबरी की दूरी पर बिंदू अंकित करते हैं इनमें से किसी एक बिंदू को शून्य कहकर उसके दाई और धनात्मक पूर्णांग व्यक्त करते हैं और बाई तरफ रिनात्मक पूर्णांग व्यक्त करते हैं जैसे छो का स्थान संख्यारेखा पर शून्य के दाई और छो कदमों की दूरी पर व्यक्त किया जाता है इसी तरह रिंट चार का स्थान संख्यारेखा पर शूनि के बाई और चार कदमों की दूरी पर व्यक्त किया जाता है पुर्णागों को संख्यारेखा पर व्यक्त करने से इनके तुलना करना भी आसान हो जाता है क्या बता सकते हैं संख्या रिखा पर तुलना कैसे की जाती है सोचिए सोचिए चलि हम बताते हैं संख्या रिखा पर दाई और संख्याओं का मान बढ़ता है और बाई और संख्याओं का मान खटता है यानि कि संख्या रेखा पर बाय तरफ की संख्या छोटी होती है और दाई तरफ की संख्या बड़ी होती है इसलिए हम कह सकते हैं कि रिंड चार छो से छोटी संख्या है इसी तरह अगर दो रिनात्मक पुर्णांकों की बात करें जैसे रिंड दो और रिंड पांच की तो रिंड दो रिंड पांच के दाई ओर होने के कारण रिंड पांच से बड़ी संख्या है जबकि रिंड पांच रिंड दो के बाई ओर होने के कारण रिंड दो से छोटी संख्या है इस तरह से संख्यारेखा को देख कर यह जाना जा सकता है कि सभी रिनात्मक पूर्णांकों का मान शून्य से छोटा होता है और शून्य का मान सभी धनात्मक पूर्णांकों से छोटा होता है या इसे ही हम कह सकते हैं कि सभी धनात्मक पूर्णांक शून्य से बड़े होते हैं और शुन्य सभी रिनात्मक पुर्णांकों से बड़ी संख्या होती है। पुर्णांकों के तुलना करके हम इने किसी क्रम में विवस्तत कर सकते हैं। जैसे यहां किसी थंडे स्थान का अलग-अलग समय का तापमान दिया है। आईए हिने संख्या रिखा पर विक्त करें। जैसा कि आप देख सकते हैं, रिंड्चर सबसे बाई तरफ है। इसलिए यह दी संख्यां में सबसे छोटी संख्या है। फिर दाई ओर चलते हैं। अब यहां रिंड दो है, जो कि रिंड़्ो के दाई ओर है। इसलिए रिंट 6 से बड़ी संख्या है लेकिन यह 7 और 14 के बाई ओर है इसलिए इन से छोटी संख्या है इसलिए हम इसे रिंट 6 के बाद लिखेंगे फिर अगली संख्या है 7 यह रिंट 6 और रिंट 2 के दाई ओर है इसलिए इन से बड़ी संख्या है लेकिन 14 के बाई ओर है इ चोटी संख्या से बड़ी संख्या तक व्यवस्थित कर हमें एक क्रम प्राप्त हुआ है। संख्याओं को चोटी संख्या से बड़ी संख्या तक बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करने पर प्राप्त होने वाला क्रम आरोही क्रम या असेंडिंग ओर्डर कहलाता है। तो आज हमने सीखी पूर्णा को से संबंदित निम्नलिखित अवधार्ण आए अगले वीडियो में हम इनसे संबंदित उधारण देखेंगे